नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। आप सभी आम को तो बेहद पसंद करते हैं, लेकिन हर मौसम में ये नहीं मिल सकता है। लेकिन आम की पत्तियां ऐसी चीज़ हैं या ऐसी औषधि हैं जो कि आपको सालों भर मिल सकती हैं। तो आइए आज हम सभी आम की पत्तियों से किन किन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं और क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं, इस बारे में जानते हैं। हर किसी को आम खाना पसंद होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है कि फलों का राजा आम स्वास्थ्य लाभों का खजाना है। लेकिन इसके अलावा आम के पत्तों के बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या आपको पता है कि आम की पत्तियां भी अद्भुत लाभों से भरपूर होती हैं? आम की पत्तियां औषधीय और उपचारिक गुणों से भरी हुई होती हैं। आम के पत्ते लाल या बैंगनी होते हैं। जब ये पत्ते कोमल और नए होते हैं तो एक गहरे हरे रंग और हल्के नीले रंग के होते हैं। ये पत्ते विटामिन सी, विटामिन बी और विटामिन ए में समृद्ध हैं। ये पत्ते विभिन्न अन्य पोषक तत्वों में भी समृद्ध होते हैं। आम के पत्ते में शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं क्योंकि वे फ्लेवोनोइड्स और फिनोल की उच्च सामग्री रखते हैं। आपने अधिकतर आम के पत्तों का इस्तेमाल पूजा पाठ के लिए किया होगा, लेकिन आम के पत्तों का सेवन करने से आप स्वास्थ्य से जुड़ी हुई कई बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि आम के पत्तों से किन-किन बीमारियों को हम दूर भगा सकते हैं। सबसे पहले तो आम का पत्ता डायबिटीज रोग में रामबाण इलाज की तरह कार्य करता है। मधुमेह के उपचार के लिए आम के पत्ते बहुत उपयोगी होते हैं। आम के पेड़ की कोमल पत्तियों में एंथोकाइनाइडिस नामक टैनिन होता है जो प्रारंभिक मधुमेह के इलाज में मदद करता है। पत्तियों को सुखाकर पीस लें और उस पाउडर का उपयोग करें। यह मधुमेह की रक्त नलिकाओं के रोग और मधुमेह के रेटिनोपैथी का इलाज करने में भी मदद करता है। आम के पत्ते इस उद्देश्य के लिए बहुत अच्छे हैं। रात भर एक कप पानी में पत्तियों को भिगोएं। मधुमेह के लक्षणों को दूर करने के लिए इस पानी को छानकर पिएं। यह हाइपरग्लेसेमिया का भी इलाज करने में सहायता करता है। पत्तियों में तीन बीटा तारकेरोल नामक एक यौगिक और एथिल एसीटेट अर्क होता है जो जी एस ल्यूटी फोर को सक्रिय करने और ग्लाइकोजन के संश्लेषण को प्रोत्साहित करने के लिए इंसुलिन के साथ सहक्रियात्मकता करता है, जिससे कि आपका मधुमेह कंट्रोल में आ जाता है। इसके अलावा आप आम के पत्तों का उपयोग रक्तचाप को कंट्रोल करने के लिए भी कर सकते हैं। ये पत्ते रक्तचाप को कम करने में मदद करते हैं क्योंकि इनमें रक्तचाप को कम करने वाले गुण होते हैं। यह रक्त वाहिकाओं को मजबूत करने और वेरिकाज नसों की समस्या का इलाज करने में सहायता करते हैं। आम के पत्तों के लाभ आपकी चिंता को दूर रखने में भी कारगर होते हैं। चिंता के कारण बेचैनी से पीड़ित लोगों के लिए आम के पत्ते एक अच्छा घरेलू उपाय प्रदान करते हैं। नहाने के पानी में दो से तीन ग्लास आम के पत्तों से बनी चाय डालें। इससे सुस्ती का इलाज होता है और शरीर ताज़ा महसूस करता है। आम के पत्ते के गुण आपके किडनी स्टोन को भी दूर भगा सकते हैं। आम के पत्ते गुर्दे की पथरी और पित्त की पथरी का इलाज करने में मदद करते हैं। आम के पत्तों के पाउडर का दैनिक सेवन, जो कि छाया में सुखाए गए हों, ये ध्यान रखें कि पत्ते छाया में सुखाए हुए हों, इनका आप नियमित रूप से उपयोग करें। रात में एक गिलास पानी में पाउडर मिलाकर रखें। इसमें स्टोन्स को तोड़ने और उन्हें बाहर निकालने में मदद मिलती है। आम के पत्तों का सेवन है खांसी का देसी इलाज। आम के पत्ते सभी प्रकार की श्वसन समस्याओं के लिए अच्छे होते हैं। यह विशेष रूप से सर्दी, ब्रोंकाइटिस और अस्थमा से पीड़ित लोगों के लिए उपयोगी है। थोड़ा शहद के साथ पानी में आम के पत्तों को उबालकर काढ़ा तैयार करें। यह काढ़ा पीने से खांसी को प्रभावी ढंग से ठीक करने में मदद मिलती है। यह आवाज़ हानि यानी कि गला बैठने पर का सबसे अच्छा इलाज माना जाता है। इसके अलावा ये पेचिश में भी बेहद लाभकारी साबित होता है। आम के पत्ते पेचिश यानी कि खून बहने वाली पेचिश के इलाज में बहुत मदद करते हैं। छाया में सुखाकर पत्तों का पाउडर तैयार कर लीजिए, फिर रोजाना पानी के साथ दो से तीन बार इस पाउडर का सेवन कीजिए। इसके साथ साथ ये कान के दर्द का भी एक बेहद ही जाना माना इलाज है। कान दर्द काफ़ी परेशान कर सकता है। इस घरेलू उपचार का उपयोग करके आप कान दर्द से राहत प्राप्त कर सकते हैं। आम के पत्तों से निकाले जाने वाले रस का एक चम्मच कान का दर्द से राहत देता है। रस का उपयोग करने से पहले रस को थोड़ा सा गर्म कर लें। इसके अलावा जले हुए का घरेलू उपचार है आम का पत्ता। जली हुई त्वचा पर जले हुए आम के पत्तों की एक मुट्ठी राख को प्रभावित क्षेत्र पर लगाएं, इससे तुरंत राहत मिलती है। इसके उपयोग के बाद घाव की जलन में भी राहत मिलती है। इसके साथ साथ ये हिचकी को रोकने का घरेलू उपाय है। यदि आप हिचकी या गले की समस्या से पीड़ित हैं तो आम के पत्ते एक अच्छा घरेलू उपाय है। कुछ आम के पत्ते जलाएं और धुएं में श्वास लें। यह हिचकी और गले की समस्याओं का इलाज करने में मदद करेगा। इसके साथ साथ स्टोमक टॉनिक है आम का पत्ता। गर्म पानी में कुछ आम के पत्ते डालें, एक ढक्कन के साथ कंटेनर बंद करें और इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें। अगली सुबह पानी को फिल्टर करें और इसे खाली पेट पिएं। इसका नियमित सेवन एक अच्छे पेट टॉनिक के रूप में कार्य करता है और विभिन्न पेट की बीमारियों को रोकने में मदद करता है। चूँकि आम के पेड़ के पत्ते पूरे साल उपलब्ध होते हैं, घरेलू उपचार के लिए उनका उपयोग करना आसान है। एंटीऑक्सीडेंट और गुणरोधी गुण विभिन्न बीमारियों का कुशलतापूर्वक इलाज करते हैं। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आप सभी आम तो खाते ही हैं, आप सभी को बेहद पसंद है, लेकिन आम के पत्तों का भी अगर आप सेवन करते हैं नियमित रूप से सही ढंग से तो आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो ये थी आज की जानकारी हमारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।